स्वागत है आप सभी का rasu ki rasoi में। तो चलिए निकाल लेते हैं फिर इससे गाजर। गाजर रखी हुई थी तो सोचा क्या बनाएँ क्या बनाएँ, तो सोचा बनाते हैं सर्दियों का स्पेशल गाजर का हलवा, जो सबको ही पसंद होता है। तो गाजर को अच्छे से धुल लेंगे, ये पहले ही धुल लेंगे और फिर बाद में गाजर को नहीं धुलेंगे। तो ये बनाएंगे आज एक कप दूध से गाजर का हलवा। ना इसमें खोया डालना पड़ेगा, दूध से ही बन जाएगा, बहुत ही टेस्टी। अब गाजर को छील लेते हैं। गाजर को छीलने के बाद इसे कर लेंगे कद्दूकस। ये देखिए सारी गाजर कद्दूकस हो चुकी है। अब रखते हैं गैस पे कढ़ाई। इसमें डालेंगे एक कप दूध। दूध को पाँच मिनट तक पकाना है। दूध को चलाते हुए पकाना है, नहीं तो दूध तली में लग जाता है। तो इसे चलाते जाएंगे और पकाते जाएंगे पाँच मिनट तक, जब तक ये थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए। अब डालेंगे इसमें अपने गाजर। सभी गाजर को डाल देंगे। अब इसे चलाएंगे एक से दो मिनट तक और ढक के पकने के लिए रख देंगे पाँच मिनट तक। इसे बीच बीच में देख के चलाते रहना है, नहीं तो गाजर का हलवा तली में लग जाएगा। ये देखिए थोड़ा गाढ़ा सा हो गया। अब डाल देंगे इसमें चीनी। आपको जितना मीठा रखना हो आप उसी हिसाब से चीनी डाल दीजिए। अब थोड़ा और ढक के पकाएंगे पाँच मिनट तक और हलवा बनकर हो जाएगा बिल्कुल रेडी। ये देखिए बिल्कुल हो गया ना ड्राई ड्राई सा। बस थोड़ा और पकाएंगे, हलवा बन गया। आप चलिए प्लेट में निकाल लेते हैं आप सबके लिए। प्लेट में लगा दिया है घी। ये देखिए कितना टेस्टी बना है, दिखने से ही मुँह में पानी आ रहा है खाने के लिए। अब कर लेते हैं हलवा की सजावट। आपके पास काजू किशमिश बादाम कुछ ना हो तो आप नारियल बस से ही हलवे को डेकोरेट कर सकते हैं। नारियल बस से ही बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए आपको हमारे हलवे की रेसिपी कैसी लगी ये लीजिए आप सबके लिए। अच्छी लगी हो तो like and subscribe ज़रूर करिए।